वारत में मूद्रा की प्राचीन इतिहास का पेपर नमबर 1 हम से हम स्टार्ट कर रहे हैं यूनिट नमबर 1 अब पहले पेपर में आपको पढ़ना है भारत में मुद्रा की प्राचीनता बेसिकली जो पूरा पेपर है ना इसमें आपको मुद्रा के बारे में पढ़ना है कि मुद्रा के शुरुआत कैसे हुआ, विकास कैसे हुआ, क्या क्या चीजे सामने आई, यह सारा कुछ हमको पढ़ना है इस चीज में तो सबसे पहले बात करते हैं भारत में मुद्रा की प्राचिंता के बारे में कि भारत में हमारे जो भारत कंट्री है इसमें मुद्रा की प्राचिंता किसने टाइम पहे है कितने टाइम पहले हमें पता चला कि यार मुद्रा से भी लेंदेन किया जा सकता है क्योंकि अगर आप देखोंगे भारतिये इतिहास का या सिक्कों के विकास का इतिहास भारत में न तो सिक्कों के विकास का जो इतिहास रहा है वो भारतिये समाज के आर्थिक पड़ाव का इतिहास रहा है कि भारतिये समाज ने जिस जिस तरीके से अपनी आर्थिक पड़ाव पैसे जादा हूँ, तो जब भारतिय समाज में आर्थिक पड़ाओ का इतिहास जैसे जैसे रहा हूँ, वैसे ही सिक्को का इतिहास भी रहा है, अब भारतिय समाज में जो सबसे प्राचीन टाइम था जुसको आप इतिहास से हटा सकते हो, जिसको प्रागय इतिहास सी काल कहते तो प्रेगैधिहासिकाल में क्या होता था कि बहुत जादे critical किसी के life style थी नहीं बहुत सीमित सा life style था खाने को चीजें चाहिए रहने को थोड़ा बहुत जगा मिल गया गुफा मिल गया बेड़ मिल गए, कहीं पर भी रहने की विवस्ता होगी, खाने की विवस्ता होगी, इससे जादे किसी को कुछ चाहिए नहीं था, तो जो लाइफ था वो बहुत बेसिक था, तो इसमें जो सुरुवात हुआ पहली बार जो एक तरीके से बदला का, लेन देन का, ये सुरुव उपहार के रूप में किसी ने हमें कुछ चीजे दी है, तो अब हमें भी कुछ रिटन करना चाहिए, तो ये जो बदला है इसी सुरुवात हुआ उपहार के मडल में इसी सुरुवात हुई, और लेन देन में जितनी भी प्रत्किराए होती थी, वो क्या होता था, वस्तु वस्तु बिलिवे के रूप में चीज़ेंचंदरीनुमाइक क्या हुंटू अपने एक वस्तु दिया हमें और हम आपकों एक किवस्तु अपपस कर दिया वस्तु लिया वस्तु दिया तो ये एक क्वीनुमे का पूरी तरह से मुख्य समस्य आये क्या देखने को मिली तो मुख्य रूप से समस्य आये देखने को मिली नाप तॉल में कि भाई हम एक इतना बड़ा सामान लेकिया आरे है और कोई इंसान हमको इतना बड़ा सामान वापस कर रहा है यह हमने इतना बड़ा सामान लेके आये कोई सामान जो important था और उसने हमको इतना वापस किया तो यह जो नापतौल है यह भी बड़ी मोविगा निमाती थी मानले किसी के चीज है जिसमें वजन जादे है तो वो छोटा दिखेगा और किसी ने बड़ा चीज दे दिया उसके जिगा पर तो वो समझेगा मैंने बहुत जादे दे दिया जबकि उसकी value उसके बराबर नहीं है तो नापतौल हो गया सापेचिक मोलने का निधार बहुत important हो गया कि आपकी जो चीज है जो वस्तू है उसकी importance कितनी है जैसे कि आप दिखोगे इतने बड़े सोने की importance जो है इतने बड़े चान्दी से जादे होती है समझ रहे हो जा इतने बड़ा लोहा कोई लेकिया होगी इतना सा सोना लेकिया होगी दोनों की बराबरी हो जाएगी तो जो सापेच्छिक मुल है उसका निधारण का कोई concept नहीं रहा तो ये सारी दिक्कते समाज में आने इस्टार्ट हो गई हमको हमारी चीजों का वो value नहीं मिल पा रहा है जो साइद उसकी real value है real worth है तो तमाम साइम चीज़े आने लगे फिर क्या हुआ जो पूर में प्रासाड काल था या मत्वासाड काल था तो इस time period में जो लोग के जीवन था ये अभी तक complicated नहीं हुआ था कि बहुत जादे complicated हो गया हो लोग का जीवन क्या था आखेट पर चलता था और अन्य संग्रह पर चलता था यानि कि ये सिकार करते थे लाकर के अपने पास रखते थे और उसी को खाते थे कुछ दिन मतलब अ लेंदेन किस चीज का होता था तो उस time पर लेंदेन होता था उपयोगी पत्थरों का आदान प्रतान होता था उपयोगी पत्थर मींज जैसे की आखेट करना है शिकार करना है तो कुछ भाला बनाने के लिए हाँ फावडा बनाने के लिए अलगलग चीजों के लिए कुछ पत्थरों की ज़रूर्त पड़ी थे मालक किसी के पास भाला बनाने का पत्थर थे उनका क्या होता थे एक दूसरे से क्या करने तो अदान प्रतान किया जाता थे तो बन्देपासाइड काल में यही सारी चीजे चलती रहे तो इस टाइम पिरिएट में भी सिक्को का कोई काम नहीं आया, यानि कि मुंद्रा का कोई काम नहीं लगा, फिर देरे-देरे क्या हुआ, जब नव पासाड काल की इस्ति आई हमारे समास में, तो इसमें कई सारी चीजें आ गई, नव पासाड काल में, कि सुवात में क्या था, आखेट और जो बिलाते थे, वही सब बैठ के कु पालन भी होना श्टाट हो गया, अन उत्वादन का क्रिशी भी स्टाट हो गया, तो बहुत सारी चीजें सामने आ गई, अभी तक क्या था? थोड़ी वो चीजे थी लेन देन करने के लिए, अब लेन देन के लिए उपकरणों में पत्थर भी आ गए, अंगर सगरा करने वा जो लेट देन था इसी पसीवी था यह लिए कि इस टाइम पीरेट तक भी मुद्रा का कॉंसेट नहीं आया था फिर इसके बाद बात क्या आयाता है 2600 इशापूर्म से लेकर के 1600 इशापूर्म के बीच की यह बहुत पर ट्रंसफॉर्मिंग टाइम पीरेट रहा 2600 से 1600 इशापूर्म तक इस टाइम पे सोना चांदी तामा और बहुमूल धात में संक्र यह सारी चीजों का इजात हो चुका था यह सारी चीजे लोगों के सामने आ चुके थी और लोगों चीजे कॉंसेट अच्छे तरीके से वेवहरी कुर्ण से काम कर पाएगा तो बहुत सारी प्रॉबलम से स्टार्ट हुई में रूप से तामर बिन्मे का महतुपूर अंग रहा यह नहीं जो था बिन्मे का सबसे महतूर्म से कॉंसेट समझागे कि इसके बात करते हैं सबसे पार्ट जो है हडपा सब्विता की क्योंकि हडपा आप देखोगे इंडिया की वनमता फर्स्ट सिविलाजेशन थी जो बहुत मातुपूर सिविलाजेशन रही जो नगरी ये सब्विता रही तो हडपा सब्विता जो थी ये पहली भारत की नगरी ये सब्विता रही जिसमे आन्तरिक बाहिर रूप से हर रूप से वो क्यावा सबल था मुद्रा के चलन्गा प्रमाट फिर भी वहाँ पर देखने को नहीं मिलता है संगराहigorां वे रखे जाते थे इसका मतलब की पैसे का कॉंसर्प्ट नहीं था तरवाज पैसे ही ले लिया जाता क्यों जाकर के इते सारा साव़ लाखे के भरते संथ नापतोल के प्रमार देखने को मिलते हैं और अच्छा खासा नापतोल का प्रमार इस टाइम पेरेट में हड़ापा सी बेदा में श्टार्ट हो चुआता इसके बाद इस्टार्ट होता है आपका रिगबैदिक समाज रिगबैदिक समाज में सबसे महत्वपूर जो चीज रही है वो है पसुपालन का महत्व पसुपालन का बहुत महत्व रहा है और पसुपालन का बहुत महत्व रहा है गाए पालन पे बहुत जादे फोकस किया गया है और एक लंबे समय तक आप रिक पैले की तिहास उठाकर के देखोगे यह जो समाज रहा है इसने एक लंबे समय तक गाए बिनमे का बहुत महातुपूर अंग बना घर के रखा था गाए जो थी काउ को उसने क्या किया था बिनमे का बहुत महातुपूर अंग मतलब कोई समान अपने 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 आपको गाए दे दिया क्योंकि लोगों पास पसू चाते होते थे तो एक पसू को दूसरे इंसान को दे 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 थे मतब बिन्वे के तोर पर बहुत लंबे समय तक गाय का उपयोग किया जा जाता था अब रिग्मेध में चार जगों पर एक सब्द बहुत जादे उपयोग हुआ है जिसको लेकर कर बहुत जादे ऐただractory है कई सारे विद्वान मानते हैं, कई सारे विद्वान उसके आला अपोजिट रखते हैं अपना माइंसेट, तो रिग्वैदिक में एक सब्द आया है निस्क, इस सब्द को चार अस्थानों पर रिग्वैद में प्रियोग किया गया है, अब यह जो रिग्वैदिक सब्द है, स ही है मुद्रा और पहली बार हुए समाज में मुद्रा का कॉंसर्ट यहां पर देखने को मिलता है कि ही मिड़ू है की मिद्वर सास्त्री यह nibदा के बार भारत सास्तरी को निसके भड़ करूंते में नहीं को मुद्रा नहीं है. बलकि निस्क जो है, यह प्रमांडित कोई आबुसर्ड है, कोई इंपॉर्टन्ट आबुसर्ड है. वो निस्क को हम मुद्रा नहीं मान सकतें. कई सारे विद्वा नहीं समानतें. और एक जगाब पर जो है रिगवेद में इस टीज का वड़न किया गया है रिगवेद के आठवी मंडल में कि एक रिष्टी को 4,000 या और 8,000 निस्क दान में देने पर एक राजा की प्रसंसा हुई थी एक राजा ने किसी रिष्टी को 4000 से 8000 जो है निस्क दान दिया था तो उसकी बहुत प्रसंसा होई थी तो इससे कहा जाता है कि इस संदब के आधार पर कहा जा सकता है कि यदि निस्क आभुसर होता तो इतनी बड़ी संख्या में दान दिये जाने पर कोई आचित नहीं होता कि अगर इतनी बड़ी संख्या में कोई अभूसर दिया जा तो लोग पागल हो जाते कितनी बड़ी संख्या में अभूसर दिया तो लोगों ने उतनी लेबल पर इंपक्ट नहीं किया लोगों ने प्रसंद सा किया कि हाँ बहुत अच्छा गाम किया तो कही न कहीं कहा जाता है इस आधार पर भी कि यार ये कहीं न कहीं मुद्रा रहा होगा जो की राजा ने रिशियो को दिया होगा तो इस तरीके से पूर जो रिख बैदिक समाज है या पूर बैदिक समाज है उसमें जो है मुद्रे का concept नहीं है रिक बैदिक काल से श्टार्ट होता है मुद्रा का concept और कई ना कई भारत की समाज में हमारे भारत में मुद्रा की जो प्राश्चिन तब जो सुरुवात हुआ है वो कहां से वो है बैदिक time period से बैदिक काल से अब हमको इसमें चानने की ज़रूरत है कि यार्बैदिक काल से मुद्रा का शुरूआत तो हो गया अब मुद्रा कोई चीछ के लिए आप दे रहे हो तो उसका कुछ कौन्टिटी होना चाहिए कुछ शेनापतोल की चीजे भी बहुत अच्छे रूप से सामने आने जीए कि इतनी चीछ का इतना होगा आपका मुद्रा ये मुद्रा इतने लेबल पर दिया जाएगा तो ये सारा कुछ भी हमें समझने की जरूरत है तो आइए देखते हैं समझते हैं और में भी नेक्श वीडियो में समझते हैं ओके